गुड मॉर्निंग मॉर्निंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जैसे हमने बात की थी कि आज हम आपके लिए न्यू सप्लीमेंट लेके आए हैं जिसका नाम है विटामिन डी थ्री। दोस्तों, पहले हम बात करेंगे विटामिन डी थ्री है क्या। दोस्तों, एक हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी में काफी सारी विटामिन की मतलब रिक्वायरमेंट होती है, और जैसे अगर मैं इसकी बात करूं तो vitamin D three is also a vitamin जो अगर हम बात करेंगे हमारी इट इज रिलेटेड टू, आप पढ़ सकते हैं इसमें लिखा है it supports strong bones, calcium absorption and immunity को हमारे बिल्ड करता है। आइए हम बात कर लेते हैं कि विटामिन, विटामिन डी थ्री हमारे लिए क्यों एसेंशियल है, क्योंकि हमारी बॉडी में ये कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन को बढ़िया करता है, जिससे हमारी स्ट्रॉन्ग बोन्स और टीथ में हमारी मदद होती है। फिर वहां बात आ जाती है कि vitamin three, vitamin D three की अगर डेफिशिएंसी हमारी जो होती है वो, वो हमें क्यों होती है, हम सभी जानते हैं। विटामिन डी थ्री डेफिशिएंसी उन लोगों को होती है जो मेन जो ऑफिस वगैरह में काम करते हैं, जो मतलब सनलाइट के एक्सपोजर में, मतलब सनलाइट के एक्सपोजर में जो लोग कम आते हैं, उन लोगों को विटामिन डी थ्री की डेफिशिएंसी काफी ज्यादा पाई जाती है। अब मैं आपसे बात करूंगा कि अगर विटामिन डी थ्री की डेफिशिएंसी हमारी बॉडी में आ जाए तो उसके कारण हमें क्या क्या मतलब हमें जो मतलब फेस करनी पड़ती हैं चीजें। <clears throat> जैसे मैं हमें अपना जो फटीग फीस होती है, हमें सुस्ती महसूस होती है, साथ ही हमें मसल्स पेन्स होती हैं, बॉइन मतलब अपनी बोन पेन्स होती हैं, हमारे मूड चेंजेस होते हैं, जैसे हम डिप्रेशन में जाते हैं, मतलब चिड़चिड़ापन आना, ठीक है, सिकनेस, वॉमिटिंग्स हमें आती हैं, वीकनेस हमारी बॉडी में आती है। सो ऐसी बहुत सारी हमारी को बॉडी में प्रॉब्लम्स आती हैं just because of vitamin D three की डेफिशिएंसी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि विटामिन डी थ्री की डेफिशिएंसी से हम कैसे बचेंगे। और उससे पहले अगर मैं एक, हम, हम एक, हमारे पास एक, आ, कहते हैं ना, एक पॉइंट्स हमारे पास कि कितने, कितने इंसान की एज को कितनी विटामिन डी थ्री की एक दिन में आवश्यकता होती है। जैसे हम बात करें कि छोटा बच्चा जिसकी उम्र लगभग जो न्यू बॉर्न बेबी है, अगर वो एक साल का है तो उसे कम से कम फोर्टी आयु उसको जो विटामिन डी थ्री एक दिन में रिक्वायर्ड होता है। वही हम बात करें जो चिल्ड्रन एक साल से लेकर अठारह साल के, उनको सिक्स हंड्रेड आयु जो मतलब हमारा विटामिन डी थ्री वो चाहिए होता है। वही हम बात करते हैं अडल्ट्स की, अडल्ट्स उन्नीस साल से लेकर जो सत्तर साल की उम्र के रहते हैं उन्हें भी सिक्स हंड्रेड आयु तक हमें उनको विटामिन डी थ्री चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं सेवेंटी वन प्लस, जो सत्तर साल प्लस लोग हैं, सेवेंटी वन से लेकर जो नाइन्टी ईयर्स तक भी हैं, उन लोगों को एट हंड्रेड आयु चाहिए होती है। क्योंकि हम सभी जानते हैं जैसे जैसे हमारी जो हमारी एज बढ़ती जाती है उससे हमारी जो विटामिन डी थ्री और कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाती है, और मैक्सिमम ये जो कमी होती है ये लेडीज में पाई जाती है। आइए दोस्तों, अगर हम बात करेंगे, आपने आपको बताया कि किस प्रकार अगर आप नहीं करते हमें काफी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, इससे कितने इंसान को कितनी रिक्वायरमेंट वो भी हमसे डिस्कस किया। अब दोस्तों बात यहाँ आ जाती है कि विटामिन डी थ्री जो है हमें कितनी डोजेज लेनी है। दोस्तों आपने क्या करना है, विटामिन थ्री की आप सुबह अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के बाद वन से टू टैबलेट्स अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं, अपने ब्रेकफास्ट के साथ आप इसको ले सकते हैं। और ये विटामिन डी थ्री आपको अच्छी स्ट्रॉन्ग बोन्स, कैल्शियम एब्जॉर्प्शन में आपकी मदद करेगा, जो आप कैल्शियम खाएंगे उसके एब्जॉर्प्शन में मदद करेगा एंड आपकी इम्यूनिटी को भी बिल्ड करेगा। ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, आप सभी देख सकते हैं। जैसे मैंने आपको इसकी इंग्रेडिएंट वैल्यूज के बारे में बताया, इसमें आपको क्या क्या मिल जाता है आप देख सकते हैं। एनर्जी, कार्ब, कार्बोहाइड्रेट्स मिल जाते हैं, शुगर इसमें जीरो पॉइंट जीरो ग्राम है, मतलब डायबिटिक फ्रेंडली है, डायबिटिक ले सकते हैं। प्रोटीन की वैल्यू देखें तो जीरो पॉइंट सेवनटीन, फैट इसमें आपको मिल जाता है zero point two eight gram, Vitamin D3 आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें मिल जाता है आपको twelve hundred twelve hundred I O मतलब लगभग लगभग आपको फिफ्टी फिफ्टी एम सी जी में मिल जाता है आपको टू थाउज़ेंड आई ओ। दोस्तों कहने की बात, अगर आप vitamin D3 की डेफिशिएंसी मोस्टली लेडीज़ में पाई जाती है तो ये एक हम कह सकते हैं कि लेडीज़ ज़्यादा मिल्क दूध वगैरह नहीं पीती तो उनके लिए बहुत ही बढ़िया सप्लीमेंट है। अगर मैं इसको आपको थोड़ा सा ओपन करके बता देता हूँ कि इसमें हमारी जो पैकेजिंग है, इसमें एक बार देख लेते हैं किस फॉर्म में हमारी ये जो vitamin D3 की टैबलेट्स आती हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ ओपन करके। आप लोगों देख सकते हैं कि एक जेली फॉर्म में जेली फॉर्म में टैबलेट्स आती हैं। देखिए आप इसको सुबह उठ के अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के बाद जैसे आपको मैंने बताया आप ले सकते हैं और अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा health health and dietary supplements है, किसी टाइप की मेडिसिन नहीं है जो लोगों को मिथ रहती है कि मेडिसिन तो नहीं है, कोई बॉडी को इफेक्ट तो नहीं करेगा। तो these are Ayurvedic medicine और आप इसको ले सकते हैं, अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं और खुद को और अपनी फैमिली को फिट कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो जो मैंने आपको आपको जो इन्फॉर्मेशन शेयर की आपको अच्छी लगी हो। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेशन उनको सबको मिलते रहे। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम हमारे पास आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम जो आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं वो बिल्कुल बेसिक्स और बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। So thank you, thank you very much.